पिछले पार्ट में हाओचन और सायर ने लव डिमन को हरा दिया था, जिसके बाद लव डिमन वहां से भाग गई थी। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि सेंगुइन से काफी खुश होता है और फिर कहता है कि इन दोनों ने मिलकर लेवल 9 वाले डिमन गॉड को हरा दिया, जिसके वजह से इन्होंने न केवल एक्सोर्सिज्म पास को बचाया बल्कि इस तरह से इन्होंने हजारों लोगों के जिंदगी को भी बचाया है। जिसके बाद हम देखते हैं कि बाकी सभी सोल्जर भी इस बात से काफी खुश हो गए थे और वे इसके लिए इनको चीयर्स करने लगते हैं। तभी अचानक से सेंग्यू हाओचन को एक टोकन देने के लिए रेडी हो गया था और फिर कहता है कि मैं तुम्हें असेसिन हॉल का ऑनरेरी मास्टर के रूप में अपॉइंट करता हूँ। जिसके बाद हाओचन भी इसके लिए मान गया था और वहीं हम देखते हैं कि बाकी सभी लोग भी इसे ग्रीट करने के लिए रेडी हो गए थे और इसीलिए वे इसके सामने घुटने टेकते हैं। तब इस पर सेंग्यू कहता है कि इस टोकन को देखते ही सभी तुम्हारे सामने घुटने टेकेंगे और अगर फ्यूचर में तुम्हें कोई जरूरत पड़ी तो फिर सभी असेसिन किसी भी कंडीशन में तुम्हारी हेल्प करने के लिए रेडी रहेंगे। जिसके बाद इसके बारे में सुनकर सभी असेसिन भी इसके लिए मान गए थे और कहते हैं कि हम इसके लिए कुछ भी करने के लिए रेडी हैं। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि सभी एक साथ में लैंप चलाने के लिए आए हुए थे, जहां पर वे इस तरह से अपने मारे गए सोल्जर को श्रद्धांजलि दे रहे होते हैं। मगर वहीं हम देखते हैं कि सारे इन चीजों को बड़े ध्यान से देख रही थी और इसे देख ऐसा लग रहा था कि उसके मन में शायद कोई सवाल चल रही है। अब इसीलिए वो हाओचन को अपने पास बुलाती है और फिर कहती है कि मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि हाओचन भी इसके बारे में जानने के लिए एक्साइटेड था, जिस पर शायर उससे कहती है कि वैसे तो मैंने इसे बहुत समय पहले कर दिया है, लेकिन आज मैं फिर से तुम्हारे साथ प्यार में पड़ चुकी हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि वहीं हाओचन भी इसके बारे में सुनकर काफी खुश हो गया था। तभी शायर उससे कहने लगती है कि तुम हर समय मेरे सामने ढाल बनकर खड़े रहे, इसके अलावा हर एक मोमेंट में तुमने मेरा साथ दिया और तुम हर समय केवल मेरे तरफ देखते रहे। लेकिन फिर वो कहने लगती है कि मैं इसके बारे में बात करने की हिम्मत नहीं कर सकती, क्योंकि वैसे भी मैं अपने मेमोरी को भूल गई हूँ और इसीलिए मुझे अपने पास्ट के बारे में उतना कुछ पता नहीं है। अब इसीलिए वो कहने लगती है कि मैं तो ये भी नहीं जानती कि मैं किस तरह के इंसान हूँ और इसके अलावा मैं इसके बारे में भी नहीं जानती कि तुम जब मेरे तरफ देख रहे थे तब क्या सच में तुम मेरे तरफ ही देख रहे थे। लेकिन आखिरकार मुझे अपने पास्ट मेमोरी के बारे में कुछ याद आ गया है और इसीलिए इस बात से प्रूव होता है कि मैं शायर हूँ और अब इसीलिए मुझे किसी चीज के बारे में कोई डर नहीं है। तब इस पर हाओचन उसे कहता है कि तुम्हें किसी भी प्रूफ की कोई जरूरत नहीं है और ना ही तुम्हें किसी बात से डरने की भी जरूरत है, क्योंकि मेरे आंखों में शायर हमेशा के लिए शायर रहेगी, चाहे वो हैप्पी वाली शायर हो या फिर एंग्री वाली शायर हो। इसके बाद वो कहता है कि शायर ने चाहे अपने मेमोरी को खो दिया हो या फिर उसने अपने मेमोरी को ना खोया हो, सभी शायर मेरे लिए शायर ही है और मुझे ये भी पता है कि मैं हमेशा किसके तरफ देख रहा था। और फिर वो शायर से कहता है कि मैं हमेशा से ही तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि वे दोनों फिर से यहाँ पर किस करने जाते हैं और शायर कहती है कि मैं भी तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करती हूँ। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचन और शायर यहाँ से जाने के लिए रेडी हो गए थे, इसीलिए हाओचन सेंगु से कहता है कि हानू ने भी अपने टेस्ट को पास कर लिया होगा, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि अगर वो हमें खोजते हुए यहाँ पर आए तो फिर आप उसे जियालिंग पास में भेज देना। जिसके बाद हम देखते हैं कि सेंगु भी इसके बात मानने के लिए रेडी हो जाता है और फिर उसे कहता है कि तुम अपना ख्याल रखना और शायर का भी ख्याल रखना।
तब इस पर हाओचन कहता है कि आपको इसके बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। वहीं उधर हम देखते हैं कि शायर की उदास हो गई थी और फिर उससे पूछती है कि क्या तुम यहाँ पर और ज्यादा टाइम के लिए नहीं रुक सकती। लेकिन इस पर शायर कहती है कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि मेरे बाकी टीममेट्स हमारा वेट कर रहे हैं। इसके बाद वो अपने मदर से कहती है कि आपको इसके बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि मैं पूरी तरह से ठीक रहूंगी। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि शायर की मदर काफी परेशान होती है क्योंकि उनको भी नहीं पता कि अब फिर से कब मिलेंगे। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचन अब यहाँ पर कोई देरी नहीं करना चाहता था, इसीलिए उसने शायर को भी अपने साथ में ले लिया था और अब इस तरह से वे दोनों स्टार किंग के साथ में यहाँ से निकल जाते हैं। इसके बाद वे यहाँ से अलग अलग जगहों को पार करते हुए यहाँ से आगे की तरफ जाने लगते हैं, जहाँ हम देखते हैं कि रास्ते में बहुत सारे सुंदर नजारे भी आते हैं। और अब इसके कुछ देर के बाद वे जियालिंग पास में आ गए थे। लेकिन वहीं शायर यहाँ के नजारे को देख हैरान होती है और फिर कहती है ऐसा रूमर है कि जियालिंग पास सभी 6 मेजर पास में सबसे डिफेंसिव पास है। इसके बाद वे यहाँ से आगे जाने के लिए रेडी हो गए थे। लेकिन तभी हम देखते हैं कि यहाँ के गार्ड इनका रास्ता रोक देते हैं, जिसके बाद हाओचेन इनको अपने पास वाले टोकन को दिखाता है और अब इस तरह से हम देखते हैं कि वे इनको आगे जाने के लिए परमिशन दे देते हैं। लेकिन तभी इसी बीच लिंग फेंग भी इनको देख लेता है, जहां हम देखते हैं कि वो इनको यहाँ से आगे नहीं जाने देता और वो इनसे यहाँ पर रुकने के लिए कहता है। तब इसकी ऐसी बात सुनकर हाओचेन भी यहाँ पर रुक गया था, जिसके बाद लिंग फेंग इनको अपने नाम के बारे में बताता है और फिर कहता है कि मैं स्टॉर्म लीजियन का डेप्यूटी कमांडर हूँ। फिर वो इनसे पूछने लगता है कि तुम्हें ऐसा कौन सा जरूरी काम है। तब इस पर हाओचेन बताता है कि मैं यहाँ पर अपने फ्रेंड को खोजने के लिए आया हूँ और इसके अलावा हम नाइट हॉल और असेसिन हॉल के बिहाफ पर जियालिंग पास को सपोर्ट करने के लिए आए हैं। तब इसकी ऐसी बात सुनकर लिंग फेंग कहता है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि तुम किस फ्रेंड के बारे में बात कर रहे हो। जिसके बाद हम देखता है कि हाओचेन इसे लिनसिन का नाम बताता है, लेकिन इसके बारे में सुनते ही लिंग फेंग ध्यान से इनकी तरफ देखने लगता है और फिर कहता है कि क्या तुम उसके फ्रेंड हो। लेकिन हम देखते हैं कि हाओचेन और साइरिस के बारे में कुछ भी नहीं बोलते, जबकि वहीं लिंग फेंग अब इनको यहाँ से लेकर जाने के लिए रेडी हो गया था और फिर कहता है कि तुम मेरे साथ में आओ। तब हम देखते हैं कि हाओचेन और सार भी इसके लिए मान गए थे और वे उसके पीछे पीछे जाने लगते हैं। लेकिन फिर वे जैसे ही गेट के सामने पहुंचते हैं वहां पर उनके सामने कोई बैरियर एक्टिवेट हो जाती है, जिसके बाद सायर इस बात से लिंग फेंग के ऊपर काफी गुस्सा हो गई थी और फिर उससे पूछती है कि आखिरकार इसका मतलब क्या है। तब इस पर लिंग फेंग इनसे कहता है कि मैं तो तुम्हें इसके बारे में बताना भूल गया। और फिर उसका साथी कहने लगता है कि वैसे तो तुम दोनों बहुत ही पावरफुल हो और इसीलिए हमें समझ में नहीं आता कि तुम्हें अंदर आने के लिए हमारे हेल्प की क्या जरूरत है। जिसके बाद हम देखता है कि सायर तुरंत इस बात से काफी गुस्सा हो जाती है, इसीलिए वो अपने पावर से यहाँ के बैरियर को तोड़ देती है और अब इस तरह से वो लिंग फेंग के ऊपर भी अटैक करने के लिए रेडी हो गई थी। लेकिन अब इसके वजह से बहुत सारे वेपन इनके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गए थे। लेकिन अब इसके वजह से बहुत सारे वेपन इन पर अटैक करने के लिए रेडी हो गए थे। जिसके बाद लिंग फेंग और उसका साथी तुरंत अपने आप को दूर कर लेते हैं और फिर लिंग फेंग इनसे कहता है कि वो बैरियर असल में एक डिफेंसिव मेजर था, इसीलिए वो उसके डिस्ट्रॉय होते ही ये चीज अपने आप एक्टिवेट हो जाएगी। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि हाओचन और सायर को इसके बारे में कोई ज्यादा चिंता नहीं होती और इसीलिए वे भी इसका सामना करने के लिए रेडी हो गए थे। लेकिन तभी हम देखते हैं कि ये वेपन जैसे ही इनके ऊपर अटैक करने वाले होते हैं तभी उसी वक्त हम देखते हैं कि लिनसिन भी वहाँ पर आ गया था और फिर वो सभी अटैक को रोकते हुए कहता है कि मेरे कैप्टन और डेप्यूटी कैप्टन को टच करने की हिम्मत किसकी हो गई। अब इस तरह से हम देखता है कि उसने अपने पावर का यूज करके सारा अटैक को रोक लिया था और इसीलिए ये अटैक हाओचन और सायर का कुछ भी नहीं कर पाते। इसके बाद हम देखता है कि हाओचन और लिंगसिन एक दूसरे को देख काफी खुश हो गए थे, लेकिन तभी हम देखता है कि लिंग फेंग गुस्से में इन पर अटैक करने के लिए आना लगता है। मगर तभी इसी वक्त हम देखता है कि लिसिन भी यहाँ पर आ गई थी, जो कि अपने पावर का यूज करके इसे बहुत ही आसानी से रोक देती है और फिर कहती है कि अगर तुमने हिलने की कोशिश की तो फिर उसके बाद मैं किसी भी चीज के बारे में नहीं सोचूंगी और जितना भी हिसाब किताब है मैं उसे बराबर कर दूंगी। वहीं इसे देख हाओचन भी काफी खुश हो गया था। जिसके बाद लिसिन उससे पूछने लगती है कि ब्रदर तुम यहाँ पर क्यों आए हो, लेकिन तभी हम देखता है कि लिंग फेंग लिसिन का मजाक उड़ा देता है और फिर कहता है कि क्या तुम अपने टूटे हुए हाथ से भी अपने पावर को शो ऑफ करना चाहती हो। जिसके बाद हम देखता है कि हाओचन भी इसके हाथ को देख परेशान हो गया था और फिर उससे पूछता है कि ये तुम्हारे हाथ को क्या हुआ, लेकिन हम देखता है कि लिसिन इसके बारे में कुछ भी नहीं बोलती, जबकि वही लिंगसिन लिंग फेंग के ऊपर काफी गुस्सा हो गया था और फिर अपने पावर से अटैक करते हुए कहता है कि उसे ऐसा बोलने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई। मगर तभी हम देखता है कि एक लड़की ने आकर इसका अटैक को रोक दिया था और फिर वो लिंगसिन से कहती है कि क्या तुम इस फाइट की वजह से कल के गेम से बाहर होना चाहते हो। जिसके बाद हम देखता है कि लिंगसिन भी अपने आप को शांत कर लेता है और फिर कहता है कि अब मैं तुम्हें कल के मैच में ही देखूंगा। इसके बाद लिंगसिन हाओचन को अपने साथ लेकर जाने के लिए रेडी हो गया था, जहां हम देखते हैं कि लड़की के बाल का कलर बिल्कुल लिंगसिन के जैसे होता है और इनको देखने से ऐसा लग रहा था कि इनके बीच में कोई प्रॉब्लम है। मगर वहीं हम देखते हैं कि हाओचन भी इसके बारे में सोचकर परेशान हो रहा था, इसीलिए वो इनसे पूछता है कि आखिरकार लिसिन के हाथ के साथ में क्या हुआ और कल ये होने वाला गेम किस बारे में है। लेकिन वहीं लिंगसिन अभी इसके बारे में कुछ नहीं बोल पाता। तो अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और इस पर एक कमेंट जरूर कर देना और अगर आप इसके अगले एपिसोड के लिए एक्साइटेड हो तो इसके बारे में भी जरूर बताना।